Small house plan design, nine feet height, इधर नाइन फीट हाइट, इधर भी टोटल नंबर ऑफ कॉलम यहाँ पर आप काउंटिंग कीजिए तो आपको नंबर ऑफ कॉलम का जो टोटल हिसाब यहाँ पर मिल जाएगा। हमने यहाँ पर ऐसे सिंपल 18 बाई 20 का एक house design यहाँ पर ऐड किया है ड्राइंग के अंदर। तो कितना है मेज़रमेंट, 18 फीट और एक साइड में 20 फीट, 20 फीट फ्रंट और 18 फीट साइड में आया है ड्राइंग का, ठीक है। तो इसके अंदर हम एक सिंपल सा डिज़ाइन किया है। अगर आपके पास ऐसे ही डिज़ाइन करने का अगर कोई भी प्लॉट है तो आप इस, इस टाइप का डिज़ाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पर सेवन फीट हाइट तक ऐसे इसका जो वॉल है इसको हम ऐसे हाइट तक ऐड करेंगे। पहले इसको भी हम हाइट तक रखेंगे, उसके बाद बाकी जो डिटेल्स आएगा हम इसके अंदर ऐड करेंगे ऐसे। उसके बाद देखिए यहाँ पर कॉलम आएगा, ठीक है। यहाँ पर जो ओपन है यहाँ पर स्टेयर हम ऐड करेंगे। चलिए हम यहाँ पर स्टेयर का जो पोजीशन है उसको देख, उसको दिखाते हैं कौन सा डायरेक्शन में हमने स्टेयर ऐड किया है, कौन सा डायरेक्शन में स्टेयर ऊपर की तरफ जाएगा, ठीक है। फाइनल प्लानिंग के अंदर कुछ फर्नीचर और कुछ यहाँ पर देखिए जो बेड, बेडरूम का जो पोजीशन यहाँ पर हमने थोड़ा सा यहाँ पर ऐड किया है। उसके बाद देखिए हमें G L to P L add करना है। इधर हम रेफरेंस लाइन पहले ऐड करेंगे इधर, तो रेफरेंस लाइन ऐड करने के बाद हम G L to P L यहाँ पर ऐड करेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पर हमें करना है, यहाँ पर ऐड करना है एक आ, हमें वो विंडो, ठीक है। यहाँ पर हम विंडो ऐड करेंगे तो ऐसे रहेगा विंडो। जस्ट एक आइडिया आपके साथ हमने शेयर किया है। तो उसके बाद देखिए ऐसे विंडो फ्रंट से हमें दिखाई देगा ऐसे। तो इधर तो हमें वो डोर रहेगा, तो यहाँ पर स्टेयर रहेगा, इसके नीचे हम डाइनिंग टेबल ऐड कर सकते हैं। चलिए एक डाइनिंग टेबल ऐड करते हैं इसके नीचे। तो फाइनली जो यहाँ पर plan इसके अंदर देखिए यहाँ पर एक सोफ़ा, यहाँ पर डाइनिंग टेबल, ओके। तो डाइनिंग टेबल कहाँ पर है, यहाँ पर एक किचन। तो आपको अगर लगता है किचन यहाँ पर करना है, यहाँ पर डाइनिंग टेबल लगाना है तो आप कर सकते हैं, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और यहाँ पर देखिए पहला जो पहला जो मेन जो पार्ट है, यहाँ पर घर के अंदर आने के बाद यहाँ पर हमने एक ओपन स्पेस पूरा रखा है। लेफ्ट साइड से ऐसे आप स्टेयर से ऊपर जाएंगे तो आप इसको बाहर भी कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको लगता है इसको बाहर करना है तो आप बाहर कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इसके बाद हमें क्या करना है, इसका कुछ डिटेल्स क्या है, इसका मेज़रमेंट रूम के अंदर और डाइनिंग, किचन, स्टेयर, यहाँ पर टॉयलेट एंड बाथ के अंदर क्या मेज़रमेंट है, चलिए हम उसके बारे में थोड़ा सा बात करते हैं। तो चलिए यहाँ पर हमने ड्राइंग का जो टू डी पार्ट है 20 by 18 टोटल 360 sqft का जो डिज़ाइन है यहाँ पर हमने ऐड कर दिया है। तो यहाँ पर रहेगा आप, आपका टॉयलेट एंड बाथ। तो चलिए टॉयलेट एंड बाथ यहाँ पर हमने कर दिया है। नेक्स्ट हमें क्या करना है, बेड ऐड करना है। ओके, बेडरूम, तो बेडरूम हम प्लेस कर दिया है इधर। अच्छा, इसके साथ इसका मेजरमेंट चाहिए आपको, तो 10 फीट 9 और यहाँ पर 10 फीट, तो four by six toilet and bath. उसके बाद देखिए kitchen, K I T C H E N, kitchen, kitchen यहाँ पर हमने ओपन किचन टाइप का एक किचन ऐड किया है। तो मेरे पास जगह यहाँ पर नहीं मिला है, इसलिए आपके पास ज़्यादा मिलेगा तो आप इसको ज़्यादा बड़ा कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए five feet seven by six feet का एक ओपन किचन है, ठीक है। उसके बाद देखिए इसका जो फ्रंट साइड है, देखिए फाइव फीट नाइन इंच का एक ओपन स्पेस है। उसके बाद जितना आप ऊपर की तरफ जाएंगे आपको ज़्यादा जगह इस यहाँ पर मिल जाएगा। तो आपको कितना जगह मिलेगा, eight feet nine by six feet का। तो यहाँ पर स्टेयर हमने थ्री फीट वाइड, यहाँ पर थ्री फीट वाइड जो ट्रेड है, यहाँ पर थ्री फीट फोर इंच। तो ऐसे करके हमने लैंडिंग भी यहाँ पर है और यहाँ पर रहेगा हमारा सीट आउट एरिया, ओके, इधर प्लेस करेंगे। उसके बाद dining, D I N I N G dining, dining place हम यहाँ पर करेंगे, ठीक है। तो यही था plan design का डिटेल्स। 18 इंटू ट्वेंटी थ्री हंड्रेड सिक्सटी sqft का house design विथ थ्री डी के साथ। आपको टू डी थ्री डी पसंद आए तो लाइक और शेयर कर देना। आपको टू डी में कुछ चेंज और ऐड करना है तो आप कर सकते हैं। यहाँ पर जो कॉलम 10 बाई 10 इंच का कॉलम हमने यहाँ पर ऐड किया है और यहाँ पर जो वॉल आउटसाइड इनसाइड में हमने 5 इंच 125 का वॉल ऐड किया है। तो thank you watching this video.